नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। टॉपिक है वक्फ बोर्ड से जुड़ा हुआ। आप सभी काफी दो दिन से इसको चर्चा में सुन रहे होंगे। वक्फ बोर्ड को लेकर के कहा जा रहा है कि इसमें लगभग 40 संशोधन किए जाएंगे। अब ये संशोधन कौन से हैं, इन पर हम डिटेल से बात करेंगे। साथ ही साथ वक्फ बोर्ड का इतिहास क्या रहा है, यानी कि कहां से आया और वक्फ शब्द का अर्थ क्या होता है, ये भी हम समझेंगे। साथ ही साथ ये 5 अगस्त का लोग क्या लॉजिक लगा रहे हैं, इसको भी हम जानेंगे। 5 अगस्त को जम्मू कश्मीर से 370 आपकी हटाई गई थी। 5 अगस्त को राम मंदिर का भूमि पूजन किया गया था और 5 ही अगस्त को अब इस बिल को लेकर के बात कही गई है कि इसको पेश किया जाएगा संसद में और इसमें इसकी जो पावर है वक्फ बोर्ड की वो बहुत ही कम कर दी जाएंगी। 40 से संबंधित इसमें जो संशोधन है वो किए जाएंगे और महिलाओं को इसमें ज़्यादा पावर प्रदान कर दी जाएगी। तो पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे इसमें हम वक्फ बोर्ड का आखिर ये है क्या, कहाँ से आया, क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें शामिल है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ आपकी इसमें क्या राय है मुझे अवश्य बताइएगा कि ये जो संशोधन किए जा रहे हैं या फिर मोदी गवर्नमेंट इस तरीके से ये जो मुस्लिम वक्फ बोर्ड है इसमें संशोधन कर रही है, ये सही है या गलत है, और या वाकई वक्फ वक्फ क्या करता था कि सबकी जो जमीनें थी उनको हथिया लेता था। इस पर ऐसा आरोप लगाया जाता था कि जिसमें वो रह रहे होते हैं लंबे समय तक उसको वो कहने लगते हैं कि अब ये वक्फ की जमीन है। वक्फ का अर्थ ही ये होता है कि अल्लाह का स्थान या फिर अल्लाह की जमीन। तो अल्लाह के नाम पर वो लोग क्या करते थे, उस जमीन को हथिया लेते थे। आप आंकड़े सुनोगे ना, उनके पास संपत्ति कितनी है तो आप भी दंग रह जाओगे। लाखों एकड़ में उनके पास जमीनें हैं और इसी को हम समझेंगे। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और Sanskriti IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। अब देखते हैं डिटेल में इसको डिस्कस करते हैं। नरसिम्हा जो राव हैं, इन्होंने बढ़ाई थी वक्फ बोर्ड की पावर। अब मोदी सरकार इसको क्या करेगी, कम करेगी। ठीक है, समझाइए इसकी समस्या और विवाद। देखिए इसके क्या समस्या है, देख लेते हैं हम न्यूज क्या है। देखिए नरसिम्हा राव जो थे, कहा जाता है कि इन्होंने ही जो वक्फ बोर्ड की ताकत है उसको बहुत ज्यादा बढ़ा दिया था। अब मोदी गवर्नमेंट इनकी ताकत को कम करेगी। क्या है वक्फ बोर्ड, कैसे संबंधित समस्याएं, उसको हम समझेंगे। तो वक्फ बोर्ड की शक्तियों और उसकी कार्य प्रणालियों में संशोधन से संबंधित बिल सरकार इस हफ्ते संसद में ला सकती है। आगे देखते हैं, वक्फ बोर्ड की शक्ति को वर्ष 1995 में यहां पर कहा जाता है कि नरसिम्हा राव की सरकार ने बढ़ा दी थी और इस बिल के तहत अब इसमें कुछ 40 के आसपास संशोधन होंगे और इसकी शक्तियों को कम किया जाएगा। उस दौरान कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार ने इस अधिनियम में कई बड़े बदलाव किए थे और पहली बार यदि बात की जाए तो वक्फ बोर्ड अधिनियम 1954 में संसद में पारित हुआ था और उसके बाद उन्नीस पचानवे में नरसिम्हा राव ने इसको पावर दी थोड़ा सा। अब देखते हैं इसके अंदर बदलाव हुए 1995 में और 2013 में आप देखोगे तो पूरी तरीके से इसको यहाँ पर फुल एंड फ्लेज पावर दे दी गई थी, कोई रोक टोक नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग काम कर सकते हो। इस बोर्ड को यहाँ पर ये कह दिया गया था। तो असीमित शक्तियां मिली और पूर्ण स्वायत्तता मिल गई इनको 2013 में, लास्ट वो था। ठीक है, अब आगे बात कर लेते हैं इसमें। लेकिन अब ये जो बिल ड्राफ्ट किया गया है इसमें किन किन बदलावों की बात की जा रही है हम ये समझेंगे यहाँ पर। देखिए, सबसे पहला है किसी भी जमीन को वक्फ की संपत्ति यदि अब घोषित किया जाएगा तो उसका पहले क्या होगा, वेरिफिकेशन जरूरी होगा। पहले ऐसा कुछ भी नहीं होता था, इवन जो डीएम ईएम है ये भी उसको जाकर के नहीं देखते थे, ठीक है, क्योंकि वो वक्फ बोर्ड की जमीन थी। अब क्या होगा कि अब कोई भी यदि वक्फ में अपनी जमीन दे रहा है तो सबसे पहले उसका वेरिफिकेशन किया जाएगा, देन आगे उसको प्रोसीड किया जाएगा। तो पहला लगाम ये लगाया जाएगा। दूसरा क्या है, वक्फ जो बोर्ड है उसका ही पूरा पुनर्गठन कर दिया जाएगा। उस बोर्ड में अब महिलाओं को शामिल किया जाएगा और यही कहा जा रहा है कि महिलाओं को ज्यादा अधिकार दिए जाएंगे क्योंकि अभी तक उस बोर्ड में महिलाएं शामिल नहीं थी। ठीक है, और बोर्ड की संरचना में बदलाव किया जाएगा, यानी कि उसके सदस्य जो सदस्य हैं वो कितने होंगे, अध्यक्ष कौन होगा, अध्यक्ष की बात की जा रही, और अन्य सदस्य जो उसमें शामिल किए जाते थे वो कौन होगा, तो पूरी तरीके से संरचना इसकी बदल जाएगी। वक्फ अधिनियम की धारा 9 और धारा 14 इसमें भी बदलाव किए जाएंगे। इसके तहत शामिल क्या है, इसमें आपका शामिल है केंद्रीय वक्फ परिषद और दूसरा है आपका राज्य वक्फ बोर्ड। इसमें संरचना जो है इसकी उसका बदलाव किया जाएगा धारा आपकी 9 और 14 के तहत। अब देखते हैं बिल में राज्य वक्फ बोर्ड के जो स्वामित्व वाली विवादित जमीनें हैं कि लोग कहते हैं ये मेरी है, वक्फ में जबरदस्ती हथिया ली है, हिंदू और मुस्लिम के बीच में वक्फ बोर्ड को लेकर के समस्या चलती रहती है, तो वो जितने भी विवाद हैं उनका नए सिरे से सत्यापन किया जाएगा और उसको देखा जाएगा कि क्या इसमें समस्या है, किसने कब हथियाई है, नहीं हथियाई है, किसको स्वामित्व दिया जाना चाहिए। तो अब वक्फ बोर्ड ने जिसकी जितनी जमीनें ली होंगी हथिया करके उनको वापस कर दिया जाएगा। ठीक है, दुरुपयोग को रोकने के लिए जिला मजिस्ट्रेट को वक्फ संपत्तियों की निगरानी में शामिल किया जा सकता है कि अब क्या है, जो जिला मजिस्ट्रेट है वो वक्फ की संपत्तियां देखे कहां कहां पर और पर्सनली उनकी निगरानी करे। तो ये ये चीजें इसमें की जाने वाली हैं। टोटल जो है वो आपके 40 बदलाव यहाँ पर रखे गए हैं। ठीक है, भूमि को वक्फ की संपत्ति घोषित करने से पहले उसका सत्यापन अब सुनिश्चित होगा। ठीक, ये बात कही गई, वो सारी चीजें जो थी। अब देख लेते हैं आपका वक्फ बोर्ड आखिर क्या है।
ठीक है, जो बार बार हम नाम ले रहे हैं वक्फ का, तो उसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखिए, वक्फ का आपका अर्थ यहाँ पर बताया है कि अल्लाह के नाम, ठीक है, वक्फ का मतलब ही यही होता है कि अल्लाह के नाम, यानी ऐसी जमीन जो किसी व्यक्ति या संस्था ने अल्लाह के नाम पर किसी को दे दी है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, भूमि दान करते हैं कि इस भगवान कृष्ण के नाम पर हमने इतनी भूमि दान कर दी। जो लोग भागवत देखते होंगे उनको पता होगा, अवश्य पता होगा। बाकी आप मुझे ये बताइए कि इस तरीके से ये जो वक्फ बोर्ड है इसमें संशोधन किया जा रहा है, क्या ये जो अभी आप देखो जितने भी पुजारी या फिर ये लोग भूमियां लेते हैं, इन पर भी थोड़ी सी लगाम लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए, कि या सिर्फ इन पर ही लगनी चाहिए? देखिए ये तो अच्छी चीज़ है, यहाँ पर सही चीज़ हो रही है, सही रेगुलेशन किया जा रहा है कि जिसकी जो ज़मीन है, विवादित ज़मीन है, जो भी चीज़ें हैं उन सबको अब छुटकारा दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर भी आप देखो कि जो मंदिरों के नाम पर लोग ज़मीन ले लेते हैं, दान ले लेते हैं, उसका वो क्या करते हैं ये भी हमें रेगुलेट करना पड़ेगा, क्योंकि धांधली यहाँ नहीं है। हम जाति को टारगेट करके धांधली नहीं देख सकते हैं, हमें हर एक चीज़ को टारगेट करके, इंडिया को टारगेट करके हमें धांधलियाँ देखनी कि कहाँ कहाँ हो रही हैं, क्योंकि यहाँ पर भी आपकी बहुत ही ज़्यादा आपको धांधलियाँ देखने को मिलेंगी कि बड़े-बड़े आश्रम जो है लोगों ने बना रखे हैं, आश्रम में गाय पाल रखी है, लेकिन उसका उपयोग किसी और ही तरीके से किया जा रहा है। ठीक, तो अब देखो अल्लाह के नाम पर जो लोग अपनी ज़मीनें देते हैं उसको हम कहते हैं कि ये वक्फ बोर्ड में चली गई है। अब मैं अपनी स्वतः कह दूं कि मेरी जो ज़मीन है ये वक्फ को हम दे रहे हैं, वो मेरी मर्जी, हम लिख करके दे देंगे, वो हो गई वक्फ की ज़मीन। अब वो जो यूज़ भी करी जाएगी वो सिर्फ मुस्लिमों के लिए यूज़ होगी, मुस्लिम परिवार उसमें जो करना चाहेंगे वो करेंगे। ठीक है, वक्फ का जो एक होता है वो होता है सर्वेयर, ठीक है, जो देखेगा वो ये तय करता है कि कौन सी संपत्ति वक्फ की है और कौन सी नहीं है। तो ये हो गई आपकी संरचना, यहाँ पर एक सर्वेयर होगा और वो सारा कुछ देखेगा। इसके निर्धारण के तीन आधार होते हैं कि कैसे वो निर्धारित करते हैं कि ये वक्फ की जमीन है या नहीं है। सबसे पहले कि कोई अपनी संपत्ति वक्फ के नाम कर दे जा करके कि ये मेरी संपत्ति है, हम वक्फ को दे रहे हैं। दूसरा ये कि कोई मुस्लिम या फिर मुस्लिम संस्था उस जमीन पर लंबे समय से रह रही है, तो ये यहाँ पर स्वतः ही हो जाता है कि ये वक्फ का है, और ये चीज इसमें गलत है क्योंकि आपको स्वतः ही नहीं मान लेना है। और बाकी मैं अगेन कहती हूँ, जब भी मैं ऐसा मुद्दा पढ़ाती हूँ, I always urge to this community people कि जो भी आपके आ, मुस्लिम समुदाय से लोग आ रहे हैं वो मुझे बताएं कि वाकई क्या ऐसा होता था, क्योंकि ये जो यहाँ पर मांग की गई है ना संशोधन की मांग, वो हिंदू समुदाय ने संशोधन की मांग नहीं करी है, इसमें इसमें संशोधन की मांग करी है मुस्लिम समुदाय ने ही, और उन्होंने बोला है कि आप ये जो वक्फ बोर्ड है इसमें संशोधन करिए क्योंकि ये आवश्यक है। तो मुस्लिमों का जो समुदाय है उनके द्वारा ही यहाँ पर मांग करी गई है। तो मैं अब आपसे ही जानना चाहती हूँ कि ये जो वक्फ बोर्ड है ये किस तरीके से कार्य करता है, क्या वाकई इसमें बहुत सारी शिकायतें मिल रही थी जिसकी वजह से यहाँ पर इसको रेगुलेट करना पड़ रहा है सरकार को। ठीक है, तो कोई मुसलमान या फिर मुस्लिम संस्था जमीन को लंबे समय से इस्तेमाल करती है तो ये हो जाता है कि ये वक्फ की है। सर्वे में जमीन का वक्फ की संपत्ति होना साबित हुआ, आप कोई सर्वे हो रहा हो जमीनों का तो पता चले कि ये वक्फ की है तो वो ले लेते हैं, वे मान लेते हैं कि मेरी है। यह मुस्लिम समाज की जमीनों पर नियंत्रण रखने के लिए बनाया गया था। बेसिकली ये जो आपका रूल आया था, जो वक्फ बोर्ड था, इसीलिए बनाया गया था कि मुस्लिम समाज की जो जमीनें हैं उनको वो नियंत्रित करेगा, जिससे इन जमीनों में बेचने का जो इस्तेमाल है, जैसे बेच देते थे ना कुछ लोग कि बेच रहे हैं या फिर गैर कानूनी तरीके से बेच रहे हैं, तो इस चीज़ों को रेगुलेट किया जाए। इसीलिए इसको क्या है, यहाँ पर रोक लगाने के लिए, इसको अच्छे से रेगुलेशन के लिए ये आपका वक्फ बोर्ड लाया गया था, और स्पेशली सिर्फ मुस्लिमों की जो ज़मीन है उनके लिए। आगे देख लेते हैं वक्फ बोर्ड के इतिहास की यदि मैं बात करूं तो ये आपका दिल्ली सल्तनत से मानी जाती है कि ये आपका वक्फ आया। उस दौरान आप देखोगे तो आज़ादी से पहले मुस्लिम वक्फ मान्यकरण अधिनियम 1913 का हमें यहाँ पर उल्लेख मिलता है। अब यहाँ से समझ लेते हैं, 1913 तेरह का हमें यहाँ पर उल्लेख मिलता है। 1954 में जवाहरलाल नेहरू सरकार ने वक्फ अधिनियम पारित करी और इसके बाद वक्फ का केंद्रीकरण कर दिया गया। ठीक है, अधिनियम के तहत सरकार ने 1964 में एक केंद्रीय वक्फ परिषद का गठन किया। तो आपकी जो केंद्रीय वक्फ परिषद बनी वो बनी 1964 में। उसके बाद आता है 1995, जहां पर उसको कुछ पावर्स दी गई। ठीक है, तो यहाँ पर प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में वक्फ बोर्ड के गठन की अनुमति देने के लिए कानून में संशोधन किया गया कि अब आप हर जो आपका राज्य है और केंद्र शासित प्रदेश है वहां पर आप वक्फ बोर्ड जो है, केंद्र जो है वो बना सकते हो। तो 1995 में इनको ये पावर दे दी गई थी कि आप हर स्टेट और राज्य में जाकर के अपना बोर्ड बनाइए और वहां पर जो संपत्तियां हैं आप जो लोग देना चाहते हैं वक्फ बोर्ड को वो दे सकते हैं, आप उनको रेगुलेट करिए। ठीक है, साथ ही साथ इसके बाद केंद्रीय वक्फ परिषद वक्फ संपत्तियों से संबंधित मामलों पर केंद्र के लिए एक सलाहकार के रूप में काम करती है। इसके बाद आता है 2013, जहां पर बहुत ही ह्यूज यहां पर परिवर्तन होता है और यूपीए सरकार ने 1995 में मूल वक्फ एक्ट में बदलाव करके बोर्ड की शक्तियां यहां पर बढ़ा दी। ठीक, आगे बात करते हैं, ये सारी चीजें इसमें कर दी गई। अब ये कार्य प्रणाली क्या है वक्फ बोर्ड की, ये जान लेते हैं। तो जब कोई व्यक्ति अल्लाह या इस्तेमाल के नाम पर या इस्लाम, सॉरी, जब कोई व्यक्ति अल्लाह या इस्लाम के नाम पर कोई संपत्ति या पैसा दान में देता है तो उसकी देखरेख वक्फ बोर्ड करता है। आज सेम हम हम लोग जैसे दान में देखते हैं, किसी मंदिर को हमने ट्रस्ट को दान में दे दिया जा करके, तो अब वो जो ट्रस्ट है वो देखेगा ना, तो अगेन ये भी क्या एक ट्रस्ट है, बोर्ड है, वो इस यहाँ पर संपत्ति जो देख रहा है, जो दे रहा है उसकी देखरेख ही करेंगे। फिर वक्फ बोर्ड इस संपत्ति को शरिया के नियम के मुताबिक इन्वेस्ट करता है कि वो उसकी मर्जी है। अब मान लीजिए मैं हूं वक्फ बोर्ड, मुझे आपने दी अपनी संपत्ति, अब मैं इस संपत्ति पर किसी को किराए पे लगा दूं, ठीक है, या आ, कोई यहाँ पर कार्य करने आता है तो उसको रेंट पे दे दूं मैं, किसी भी तरीके से मैं उसको इन्वेस्ट कर दूं कहीं पर। अब उससे जो पैसा आएगा इन्वेस्टमेंट का मेरे पास, यानी कि जो मेरे पे किराया आ रहा है मेरी वक्फ जमीन का, अब किसी ने क्या किया, वक्फ के नाम पर अपना घर दे दिया पूरा। अब वहां पे बैठकर हम भजन कीर्तन पूरे दिन तो करेंगे नहीं, ना ही पूरे दिन नमाज पढ़वाएंगे, ईदगाह भी नहीं बनाएंगे। उसका मन अगर उसको ईदगाह बनाना है, खाली जमीन है तो बना सकता है। तो अब वो क्या करेगा व्यक्ति, अगर वक्फ बोर्ड के पास गई है तो उसको किराए पर ही चढ़ाएगा। अब उसका जो पैसा आएगा वो कैसे यूज होगा, जो इन्वेस्टमेंट मिलेगा वो शिक्षा में यूज होगा, यानी कि वो मदरसों में जाएगा, मदरसों में दिया जाएगा उसका पैसा, ठीक है। स्वास्थ्य और आपदा में खर्च किया जाएगा, गरीबों के उत्थान में वो पैसा खर्च किया जाएगा और जनहित के कामों में वो पैसा खर्च होगा, और सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम समुदाय के जनहित में, यहाँ पर ये बात है, ठीक है। आगे देखिए, देश में अभी थर्टी वक्फ बोर्ड हैं आपके, तीस टोटल आपके क्या है, वक्फ बोर्ड है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक देश भर में जो वक्फ की 8.70 लाख संपत्ति है और 9.40 लाख एकड़ जमीन यहाँ पर वक्फ की है, ठीक। चलो आगे देखते हैं, बोर्ड की संपत्ति की जो देखरेख करता है और व्यवस्था देखता है, यहाँ पर ये चीजें बताई गई हैं। संपत्ति से जुड़े सारे कानूनी काम को यही संभालेगा, जितने भी कानूनी काम होंगे वो यही देखेंगे कि क्या आपके काम है, किस प्रकार से और कैसे किए जा रहे हैं, वो यही सुनिश्चित करेगा। उसे बेचना, खरीदना, किराए पर देना, ये सारा ही वक्फ बोर्ड का काम है। चलो आगे आते हैं, बोर्ड की संरचना की बात करते हैं, जहां पर महिलाओं को सशक्त किया जा रहा है। प्रत्येक राज्य में आपका एक वक्फ बोर्ड होता है, ठीक है, जिसमें निम्नलिखित लोग शामिल होंगे जिनकी वार्षिक आय एक लाख या इससे अधिक होती है, वो होते हैं। इसमें होता है आपका एक सबसे पहले अध्यक्ष, ठीक है। दूसरे नंबर पे यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा नामित एक या दो सदस्य होंगे जो राज्य सरकार नामित करेगी वो। तीसरा यहाँ पर मुस्लिम विधायक या फिर सांसद को शामिल किया जाएगा। चौथा यहाँ पर आएगा राज्य बार काउंसिल के मुस्लिम सदस्य, वो इसमें शामिल होंगे। इस्लामी धर्मशास्त्र के मान्यता प्राप्त विद्वान मौलवी जो हो गए वो आपके शामिल किए जाएंगे और वक्फों के मुतावली यहाँ पर शामिल किए जाएंगे। और अब महिलाओं का पार्टिसिपेशन जो बढ़ाया जाएगा वो इसमें बढ़ाया जाएगा, इस बोर्ड में बढ़ाया जाएगा और महिलाओं को ज्यादा पावर दी जाएगी। आगे अध्यक्ष भी बनाया जा सकता है महिला को इसमें।
तो ऑफकोर्स महिला सशक्त हो गई इस बोर्ड में। चलो आगे आ जाते हैं। सेंट्रल वक्फ काउंसिल करता है आपके वक्फ बोर्ड की देखभाल। तो जितना भी वक्फ बोर्ड पूरे भारत में जैसे आपके तीस बने हुए हैं, तो एक होता है आपका सेंट्रल वक्फ बोर्ड काउंसिल, वही पूरे उसकी देखरेख करेगा। सेंट्रल वक्फ काउंसिल ऑफ इंडिया एक वैधानिक निकाय है और इसकी स्थापना 1964 में भारत सरकार द्वारा 1954 के वक्फ अधिनियम के तहत की गई थी, जैसे मैंने आगे आपको बताया। केंद्रीय निकाय वक्फ अधिनियम 1954 की धारा 9(1 के प्रावधानों के तहत स्थापित विभिन्न राज्य वक्फ बोर्डों के तहत काम की देखरेख ये करता है कि जितने भी राज्य बोर्ड हैं आपके उनको ये देखेगा। ठीक है, देश भर में कितने वक्फ हैं तो 32 स्टेट्स में ये आपके बोर्ड बनाए गए हैं। अलग अलग वक्फ बोर्ड यहाँ पर होते हैं, जबकि केंद्रीय अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री सेंट्रल वक्फ काउंसिल का पदेन अध्यक्ष यहाँ पर होता है। आप देखते हैं ये जो 32 वक्फ बोर्ड हैं देश में, उनकी संपत्ति यहाँ पर किस किस प्रकार से है। वक्फ एक्ट 1995 के तहत इनको सुरक्षा दी गई है। वक्फ संशोधन आप सभी को पता है 2013 में हुआ ही था। टोटल यहाँ पर आपकी eight lakh fifty one thousand nine hundred thirty nine वक्फ संपत्तियां हैं पूरे देश भर में। ठीक है, संपत्तियों में सुन्नी बोर्ड के पास कितना है, सिया बोर्ड के पास कितना है, टोटल जो संपत्ति है वो डिवाइडेड आप सभी जानते हैं, एक सुन्नी बोर्ड एक सिया बोर्ड है। तो सुन्नी बोर्ड के पास यहाँ पर है आपका two lakh ten thousand two hundred thirty nine और सिया बोर्ड के पास है आपका fifteen thousand three hundred eighty six. ये संपत्तियां दोनों के बीच डिवाइडेड हैं इस प्रकार से। यहाँ पर जो सबसे ज्यादा संपत्ति बताई जा रही है किस स्टेट में है, तो यूपी में सबसे ज्यादा है। इसके बाद पांच और राज्य हैं जहां पर इनकी संपत्ति आ जाती है, पश्चिम बंगाल में, पंजाब में, तमिलनाडु में, कर्नाटक में और केरल में। उत्तर प्रदेश में आपकी सबसे ज्यादा वक्फ संपत्तियां हैं। लगभग कहा जाता है कि दो लाख दस हजार दो सौ उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा आपको वक्फ संपत्तियां देखने को मिलेंगी। आगे देख लेते हैं बाकी, फिर उसके बाद ये राज्य आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश के बाद पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा है वक्फ संपत्ति, कम से कम आपकी आठ लाख चार सौ अस्सी। इसके बाद पंजाब में आ जाती है सात लाख नौ सौ चौरानबे, फिर तमिलनाडु आती है छह लाख पांच हजार नौ सौ पैंतालीस, इसके बाद कर्नाटक में आ जाती है आपकी छह लाख एक हजार एक सौ पंचानबे और केरल में आती है आपकी पांच लाख दो सौ अड़तीस। ठीक है, तो इस तरीके से संपत्तियां यहाँ पर डिवाइड है। आगे बात कर लेते हैं अन्य राज्य, यहाँ पर तेलंगाना, गुजरात, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर, बिहार और दिल्ली है। तो इस तरीके से यहाँ पर सबकी संपत्ति आपको दिखाई गई है ग्राफ के अकॉर्डिंग। अब वक्फ बोर्ड की अनियमितताएं और समस्याएं क्या हैं जिसकी वजह से यहाँ पर संशोधन की मांग की गई और संशोधन किया जा रहा है। ये अपनी विशाल संपत्तियों पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए संघर्ष कर रहा है काफी टाइम पर, क्योंकि यहाँ पर कानूनी लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा चल रही हैं, आंतरिक लड़ाइयाँ चलती हैं शिया और सुन्नी बोर्ड्स में, इस वजह से दिक्कतें होती हैं और राजनीतिक गर्माहट यहाँ पर देखने को तो मिल ही रही है जो अभी चर्चा में है। भूमि और सार्वजनिक स्थानों को वक्फ बनाकर अधिग्रहित करने का यहाँ पर आरोप लगाया गया है कि जो सार्वजनिक लोगों की भूमि है उसको ये लोग वक्फ में शामिल कर लेते हैं और कह देते हैं ये वक्फ किया, यानी कि जबरन कब्जा कर लेना किसी और की भूमि को। ठीक है, ये सशस्त्र बलों और रेलवे के बाद भारत में तीसरे सबसे बड़े भूमि मालिक बने हुए हैं।
सबसे ज्यादा भूमि किसके पास? सेना के पास। दूसरी किसके पास? रेलवेज के पास। और तीसरी सबसे ज्यादा जो भूमि है वो वक्फ बोर्ड के पास है। तो सरकार को जब भी कंस्ट्रक्शन करना पड़ता है तो वहां पे कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आती हैं। वक्फ बोर्ड की जो भूमि है वो सरकार ले नहीं सकती है, इसलिए सरकार क्या कर रही है, इसमें अमेंडमेंट कर रही है, चेंजेस कर रही है। चलो आगे देख लेते हैं वक्फ से जुड़ी शिकायतें क्या आई हैं। देखिए W A M S I portal पर अट्ठावन हजार से ज्यादा यहाँ पर लोगों ने शिकायतें करी हैं। वक्फ बोर्ड ने उनका जो पैसा है वो ले लिया, वक्फ बोर्ड ने उनकी जमीनें ले ली। राज्य बोर्ड में टोटल आपकी 12,700 से ज्यादा लंबित मामले पड़े हुए हैं वक्फ बोर्ड से संबंधित, जहां पर आपकी संपत्ति और भूमि आ जाती है। न्यायाधिकरणों में आपके 18,400 से ज्यादा लंबित मामले पड़े हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में एक सौ पैंसठ से ज्यादा मामले वर्तमान में चल रहे हैं वक्फ बोर्ड को लेकर के, जहां पर अभी सुनवाइयां हो रही हैं, चीजें प्रोसेस में चल रही हैं। तो इस तरीके से वक्फ से जुड़ी समस्याएं बार-बार सामने देखने को मिलती हैं। केंद्र और दिल्ली वक्फ बोर्ड के बीच खींचातान बहुत लंबे समय से चल रही है। 2023 में दिल्ली वक्फ आपके सवाल के घेरे में आया भी था, क्योंकि केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के जो मंत्रालय हैं उन्होंने दिल्ली वक्फ बोर्ड की 123 संपत्तियों को अपने कब्जे में ले लिया था। ठीक है, रीजन यही था कि वहां पर ये बातें कही गई थी कि जो सार्वजनिक संपत्ति है उसको उन्होंने, जो सरकार की संपत्ति है बेसिकली, उसका उन्होंने कब्जा यहाँ पर कर लिया है। इसमें कई ऐतिहासिक आपकी मस्जिदें थी, मध्यकालीन दरगाह थी और कब्रिस्तान थे, जिसको वक्फ बोर्ड ने बोला कि ये उनका है क्योंकि वो मुस्लिमों का बनाया गया है इसलिए ये उनका हो जाता है। फिर दिल्ली सरकार ने क्या किया, बाइनली 123 संपत्ति जो थी वो अपने अधिकार में करी। दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश के बाद सरकार ने इन स्मारकों की स्थिति का अध्ययन करने के लिए एक समिति का गठन किया। समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि दिल्ली वक्फ बोर्ड की ओर से कोई प्रतिनिधित्व या आपत्ति जो है वो प्राप्त नहीं हुई है, ये संपत्तियां केंद्र सरकार के हाथों में चली जाएंगी। और फाइनली ये कहाँ चली गई, सेंट्रल के पास चली गई हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पर मामले चल रहे थे। लास्ट में आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसके समय वर्ष 1954 में वक्फ अधिनियम पारित किया गया था? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, नरसिम्हा राव या फिर मोरारी जी देसाई के टाइम पर। आप सभी इसका आंसर जरूर देना। बाकी आपको ये समझ में आया, आपकी क्या राय है, मैं स्पेशली आपसे जानना चाहती हूँ, मुझे अवश्य बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.